हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-05 Lesson 9 व्यापार का स्वरूप, शहरीकरण और आपसी संबंध, प्रायद्वीपीय भारत लगभग 300 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी तक का पढ़ेंगे। दोस्तों, ये चैप्टर थोड़ा सा लंबा होने वाला है, वीडियो थोड़ी लंबी बनने वाली है। इसके अंदर में हमें पांच टॉपिक्स पढ़ने हैं और उन्हीं टॉपिक के बेस पे आपके इस लेसन के अंदर में क्वेश्चंस भी पुटअप किए गए हैं। क्या क्या टॉपिक हैं, सबसे पहले हम इसके बारे में डिस्कस करें तो सबसे पहला हमारा टॉपिक आएगा दक्कन का शहरीकरण। दक्कन के अंदर में शहरीकरण का प्रारूप कैसा था इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। जिसके अंदर में हम पढ़ेंगे कि पूर्वी दक्कन के अंदर में व्यापार का किस तरह से विस्तार हुआ, व्यापार के कारण से शहरीकरण का किस तरह से विस्तार हुआ, ठीक है, ये पढ़ेंगे। पहला टॉपिक हमारा ये रहने वाला है। दूसरा अगर मैं टॉपिक की बात करूं तो हम पढ़ेंगे विदेशी व्यापार के बारे में, जहां पर विदेशी व्यापार ने किस प्रकार से शहरीकरण में योगदान दिया और क्या क्या चीज़ें हम व्यापार में यूज़ करते थे, जैसे किस चीज़ का हम व्यापार करते थे, किस चीज़ का आयात करते थे, किस चीज़ का निर्यात करते थे। ये हमारा दूसरा टॉपिक होने वाला है, विदेशी व्यापार। अगर मैं तीसरे टॉपिक की बात करूं तो जो हमारा तीसरा टॉपिक होगा विनिमय के ऊपर में होगा, ठीक है। विनिमय क्या होता है? विनिमय मतलब बार्टर सिस्टम, एक वस्तु के बदले में दूसरा वस्तु लेन देन करना, ठीक है, बिना मुद्रा के, ठीक है। मुद्रा आज के समय में करेंसी यूज करते हैं ना, दस रुपए दिया, बिस्किट का पैकेट लिया, ठीक है, ये मुद्रा आज के समय में, करेंसी आज के टाइम में, पर पहले ये नहीं था, विनिमय प्रथा था। और मुद्रा का किस तरह से चलन हुआ वो हम इस वाले तीसरे टॉपिक में पढ़ेंगे। चौथा जो हमारा टॉपिक रहने वाला है हिंद और रोम व्यापार के ऊपर में रहने वाला है कि हिंदुस्तान और रोम का जो रोमन थे, रोम्स थे, उनका व्यापार का स्वरूप कैसा था, वो व्यापार कैसे करते थे, उसको लेकर हमारा चौथा टॉपिक होने वाला है। और पांचवा टॉपिक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिक्कों के ऊपर में आएगा कि सिक्का किस प्रकार से चलन में आया, ठीक है, सिक्कों का यूज कैसे हुआ, सिक्के का टाइम पीरियड जो इतना बड़ा है सिक्कों का यूज, ठीक है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये जो चौथा टॉपिक था हमारा हिंद रोम वाला, लास्ट ईयर हमारे क्वेश्चन पेपर में भी रिपीट भी हुआ था IGNOU के, ठीक है। तो ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, पांच टॉपिक है, थोड़ा वीडियो लंबा होने वाला है। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है तो उसको पार्ट्स में देखें, पांच अलग अलग करके देखें पार्ट्स में, ठीक है, जिससे आपको समझ में आए। वीडियो तो मैं लंबी बनाऊंगा पर पार्ट्स में देखोगे तो समझ में आएगा। अगर फिर भी ना समझ में आए तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, डरने की बात नहीं है, वहाँ पे मैं हमेशा आपके लिए हूँ। डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक दिया हुआ है, डायरेक्ट Join करो, वहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं वहाँ पे आपके लिए हमेशा मौजूद हूँ। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँ इसके क्वेश्चन पेपर पे जाते हैं डायरेक्टली, क्योंकि हम पांच अगर क्वेश्चन को क्लियर कर लेते हैं तो हमारा टॉपिक ही पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, कुछ इस तरह से पांच क्वेश्चंस दिए हुए हैं इस चैप्टर के अंदर में, यहाँ पे देख पाओगे। पहला क्वेश्चन आपका दक्कन का शहरीकरण को लेकर है, ठीक है। ये पूरी वीडियो जो बन रही है दोस्तों लेक्चर बेस होने वाली है, आपको थोड़ा सुनने पे फोकस करना पड़ेगा। मैं भी ट्राई करूंगा थोड़ा स्लो बोलूँ, अच्छे से समझ में आए आपको, समझाने की पूरी कोशिश करूंगा।
अगर फिर भी कहीं पे कुछ समझ में नहीं आता तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ये भी है, अपनी नोटबुक लेकर बैठे साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्राइब, एक एक लाइक, शेयर हमें मोटिवेट करता है और भी अच्छे से मेहनत करने के लिए और भी अच्छे से वीडियो बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला टॉपिक आता है हमारा दक्कन का शहरीकरण। शहरीकरण होता क्या है? जहाँ पर लोगों का आवासीय स्थल, जैसे हड़प्पा का नियोजन, जो शहरीकरण जो है वो बहुत फेमस माना जाता है, ठीक है। अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो हड़प्पा का नगर व्यवस्था सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होती है हिस्ट्री के अंदर में। उसको हम पढ़ते तो हमें पता चलता है कि किस तरह की आरंभिक नगर व्यवस्था थी। तो यहाँ पे दक्कन का नगर व्यवस्था के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसके अंदर में कहते हैं कि व्यापार शहरीकरण का विस्तृत रूप से प्रभावित करती थी। दक्कन का जो शहरीकरण था उसके अंदर में जो व्यापार था ना, वो कहीं ना कहीं शहरीकरण को प्रभावित करती थी, ये पता चलता है। और व्यापार की वृद्धि के कारण से शहरीकरण का बढ़ोतरी हो रहा था, शहरीकरण में विस्तार हो रहा था, नई नई चीजें इंट्रोड्यूस हो रही थी, तो व्यापार में वृद्धि भी उसका एक कारण था, ठीक है, व्यापार में वृद्धि। आगे मैं बात करूं पूर्व सातवाहन काल के अंदर में व्यापार में वृद्धि हुई, जिसमें शिल्प उत्पादन का केंद्र बना, ठीक है, व्यापार और शिल्प उत्पादन का केंद्र बना कौन? सातवाहन, जो सातवाहन वंश था उसके आने के बाद यहाँ पे, ठीक है। तो उसके कारण से जैसे ही व्यापार में वृद्धि हो रहा है तो शहरीकरण भी बढ़ोतरी हो रही है, ठीक है। सातवाहन और इक्ष्वाकु जो वंश थे 227 से लेकर 306 ईसा पूर्व के बीच में रहे इक्ष्वाकु वंश और सातवाहन वंश, उस टाइम पे सबसे ज्यादा व्यापार और शिल्प केंद्र के तौर पर उभरा, ठीक है। आगे मैं बात करूं तो व्यवसायिक आधार पर संगठित समाज की नियुक्ति हुई, ठीक है। जैसे जैसे मान लो अब एक एग्जांपल लेकर चलते हैं, मैं दिल्ली में रहता हूँ, ठीक है, तो दिल्ली में ही ज़्यादातर इंडस्ट्री है, ठीक है, ज़्यादातर फैक्ट्री है, ज़्यादातर काम है, रहते हैं सारे लोग अलग अलग जगह से, मतलब पूरे ऑल ओवर कंट्री से, ठीक है, मतलब पूरे भारत के किसी भी कोने से लोग दिल्ली में आते हैं रहने के लिए, पढ़ने के लिए, सब चीज़ के लिए। यहाँ पे नौकरी भी ज़्यादा है, सब कुछ है। क्यों? कारण क्या है? क्योंकि यहाँ पर व्यापार है, ठीक है, यहाँ पर ट्रेड है। अगर जहाँ पर ट्रेड होगा, अच्छे तरीके से बिजनेस चल रहा है लोगों का, बिजनेस अगर मैं यहाँ कर रहा हूँ तो मुझे लोगों की भी तो जरूरत होगी, तो लोगों की जरूरत होगी तो जिसको जरूरत है वो उसके हिसाब से दिल्ली आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या देखा गया, व्यवसायिक आधार पर संगठित समाज का निर्माण होना शुरू हो चुका था, जिसके कारण से शहरीकरण का निर्माण हो रहा था। मौर्य काल का प्रभाव भी हमें दक्कन के शहरीकरण में देखने के लिए मिलता है, क्योंकि आप अगर मौर्य काल को स्टडी करोगे तो मौर्य काल के अंदर में जो व्यापार का स्वरूप था बहुत विस्तृत बनाया गया था, ठीक है। वहाँ पे कर व्यवस्था बहुत अच्छी थी, ठीक है, कर व्यवस्था अलग अलग चीज़ों पे अलग अलग तरह का कर लगता था। जैसे आज जीएसटी है जिसमें स्लैब रेट में बटा हुआ है पाँच परसेंट, अठारह परसेंट, ठीक है, बारह परसेंट, उसी तरीके से अलग अलग चीज़ों पे अलग अलग कर व्यवस्था होती थी। और मौर्य काल के अंदर में क्या होता था कि पर्टिकुलर हर एक वर्क के लिए अलग अलग तरह से लोगों की नियुक्ति की जाती थी, ठीक है, पदों पे नियुक्ति होती थी। कैसे? जैसे मान लो किसी को क्वालिटी चेक करना है कि भाई इस प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, तो उसके लिए अलग अधिकारी है, ठीक है। नाप चेक करना है कि क्वांटिटी की नाप मतलब उसका प्रॉपर नाप क्या है, तो उसके लिए अलग एक अधिकारी है, ठीक है। तो इस तरीके से अलग अलग लोगों की नियुक्ति की जाती थी और वहां से ये चीज़ें देखने के लिए मिलती है कि व्यापार में इंप्रूवमेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मौर्य काल का भी प्रभाव देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे मौर्य काल की मैं बात करूँ तो आर्थिक विकास से राजतंत्र का क्षेत्रीय राज्य गठन की ओर बढ़ता है, ठीक है। जब से आर्थिक विकास होगा, मान लो किसी कंट्री का आर्थिक रूप से समृद्ध है, ठीक है, वो आगे बढ़ रहा है, तो वो नॉर्मल सी बात है वहाँ के लोग भी बढ़ेंगे, ठीक है, वहाँ के लोगों की लिविंग स्टैंडर्ड जो है, ठीक है, लाइफ ऑफ स्टैंडर्ड वो भी बढ़ेगा, ठीक है। तो लाइफ ऑफ स्टैंडर्ड होता क्या है, कोई मान लो झोपड़पट्टी में रह रहा है, अगर मेरे पास पैसा आया तो मैंने घर बनाया, ठीक है, और पैसा आया उसको मैंने डेकोरेट किया, और पैसा आया मैंने अच्छे से घर बनाया, बड़ा घर बनाया, तो क्या लिविंग स्टैंडर्ड मेरा इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी देखने के लिए मिलता है, आर्थिक विकास से राजतंत्र क्षेत्रीय राज्य का गठन देखने के लिए मिलता है। आंतरिक व्यापार और उत्तर भारत से संबंध, जैसे आंतरिक व्यापार अंदर में जो व्यापार होता था ना, जैसे भारत देखोगे, भारत का कुछ इस तरह से शेप में है, ठीक है। अब प्रायद्वीपीय भारत, यहाँ पे जैसे कि लेसन के नाम में ही था प्रायद्वीपीय भारत। प्रायद्वीपीय भारत क्या होता है, जो दक्षिण भारत का ये वाला हिस्सा है ना, ये ये प्रायद्वीपीय भारत कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देखा गया कि आंतरिक भारत, जो आंतरिक व्यापार होता था, तो दक्षिण से उत्तर की ओर व्यापार होने लगा, क्योंकि जो मौर्य साम्राज्य था मेन मगध में स्टैब्लिश था, ठीक है, मगध ये में पूरा स्टैब्लिश था। तो यहाँ तक क्या था कि दक्षिण भारत से आंतरिक व्यापार भी बढ़ोतरी हुई, बाहर से तो विदेशी व्यापारी आ ही रहे थे, पर अंदर में भी व्यापार का स्वरूप बढ़ना शुरू हुआ। अब अंदर में जब व्यापार होता है तो क्या होता है, कल्चर का लेन देन होता है, एक जगह से कल्चर का ट्रांसफॉर्मेशन होता है कि अब मेरी कल्चर उन्होंने सीखा, मैंने उनका कल्चर सीखा, इस तरह से व्यापार का स्वरूप चलता है और यहाँ से इंप्रूवमेंट लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड में भी देखने के लिए मिलता है। अगला चीज मैं बात करूं यहाँ पर तो कृषि आधारित अर्थव्यवस्था था, जो नॉर्मली ज्यादातर फोकस था अर्थव्यवस्था का वो किस पे था, कृषि आधारित अर्थव्यवस्था था। दोस्तों देखो, ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये चैप्टर जो पढ़ा रहा हूँ ये लेक्चर बेस ही होने वाला है नॉर्मली सी, क्योंकि आप MA History के स्टूडेंट हो, ठीक है। MA History के अंदर में कॉलेज में भी जाओगे तो वहाँ पे प्रोफेसर के एक एक लाइन नहीं लिखता है, ठीक है, लेक्चर बेस ही होता है और इतना बड़ा है, मैं अगर एक एक लाइन लिखूंगा ना तो बहुत टाइम लग जाना है समझाने में भी, ठीक है। और कई बार क्या होता है बोलते बोलते ही हालत खराब हो जाती है, कैसे क्या समझाना है। तो नॉर्मल मैं पॉइंट्स मेरे पास बने हुए हैं, ठीक है, या फिर माइंड में सेट है, तो वो उसके हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। लेक्चर बेस पे सुनो आप उसको, बस सुनकर समझना है। एक बार आप अगर आप क्वेश्चन समझ गए ना और बुक से एक बार आप पढ़ोगे, रफली स्टडी करोगे, तब आपको समझ में आ जाएगा कि क्या मैंने बोला था, कैसे आप उसको रिलेट करना और अच्छे से लिख पाओगे, मेरा ये मानना है, ठीक है। अगर किसी को समझ में नहीं आता है तो कमेंट करके पूछ सकता है, कॉल कर सकता है डायरेक्टली, ठीक है, कॉन्टैक्ट कर सकता है, व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकता है, ठीक है। तो ये भी चीज़ें ऑप्शन हैं आपके पास। आगे मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे कृषि आधारित अर्थव्यवस्था थी, ठीक है, जिसके कारण से भी इंप्रूवमेंट हमें देखने के लिए मिलता है। शिल्प विशिष्टीकरण, वहाँ पे शिल्प जो शिल्प कृतियां थी, शिल्पों के ऊपर में जो व्यापार का मेन सोर्स माना गया, शिल्प को भी माना गया, शिल्प को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। समुद्री व्यापार की बढ़ोतरी हो रही थी, समुद्री व्यापार से क्या हुआ, बाहरी विदेशी व्यापार का आगमन हुआ, ठीक है। जो बाहर का दक्षिण भारत का जो दक्षिण भारत का जो दक्षिण का पार्ट था वहाँ पे समुद्री व्यापार का स्वरूप बढ़ता गया, ठीक है, और उससे विदेशी व्यापार आना जाना शुरू हुए, विदेशी ये जो हमारी चीज़ें होती थी, घरेलू चीज़ें, आयात निर्यात बढ़ना शुरू हुई। संगठित वाणिज्य, यहाँ पे बिखरे हुए नहीं थे, मतलब एक संगठित, एक पूरा ट्रेड के हिसाब से चलता था, यूनियन था, ठीक है, कि किस तरह से व्यापार करना है, तो उसका संगठित वाणिज्य के तौर पर देखा जाने लगा। लोहे और अन्य धातु मतलब उनका उपयोग होता था, ठीक है।
आरंभिक शहरीकरण जो था, आरंभिक शहरीकरण का प्रमाण मिलते हैं। अगर आरंभिक शहरीकरण के प्रमाण की बात करो तो यहाँ पे तीन जगह मतलब आरंभिक शहरीकरण का जो प्रमाण मिलता है वो हमें पुरातात्विक विभाग से तीन जगह का प्रमाण मिलते हैं, ठीक है। कहाँ कहाँ पे, तो एक आता है पेंडावुर, ठीक है, यहाँ पे पेंडा बकूर, ठीक है, एक पेंडा कवूर करके आता है, यहाँ पे शहरीकरण के प्रमाण मिले। दूसरा धूली कट्टा में आता है, धूली कट्टा करके एक है, धूली कट्टा, ठीक है, धूली कट्टा में यहाँ पे भी वो शहरीकरण के प्रमाण मिलते हैं। और कोट कोटलिंग तीसरा, यहाँ पे तीसरा कोटलिंग, ठीक है, कोटलिंग। इन तीनों जगह पे शहरीकरण के प्रमाण मिलते हैं कि दक्कन में शहरीकरण किस प्रकार का था, ये हमें यहाँ से इसका आइडिया मिलता है। अगर हम इसके बारे में और डीपली देखें, थोड़ा सा स्टडी करें, तो अगर सबसे पहले मैं बात करूँ, ठीक है, अब सबसे पहले अगर मैं बात करूँ पेंडाकुर की, पेंडाकुर के अंदर में किस तरह का शहरीकरण के प्रमाण मिलते हैं, तो यहाँ पे किसी तरह की किलेबंदी नहीं थी, पेंटाकुर में किलेबंदी नहीं मिलती है, ठीक है। और चैत्य और अन्य धार्मिक भवनों के अवशेष मिलते हैं, जो चैत्य थे उनके धार्मिक भवनों के अवशेष हमें पेंटाकुर में देखने के लिए मिलते हैं, औद्योगिक भवन देखने के लिए मिलते हैं, ये पेंटाकुर की खासियत थी। अगर मैं धूली धूली कट्टा की अगर मैं बात करूँ, धूली कट्टा के जो वहाँ पे जो साक्ष्य मिले हैं शहरीकरण के, उसके अंदर में स्तूप और किलेबंदी मिलती है, ठीक है, पूरे शहरीकरण का किलेबंदी का स्वरूप मिलता है, स्तूप मिलते हैं, ठीक है। और विहार जैसे धार्मिक स्थल, जो बौद्ध धर्म के विहार जैसे धार्मिक स्थल होते हैं, उसके यहाँ पे प्रमाण हमें धूली कट्टा में मिलते हैं। साथ साथ में सिंचाई से जुड़ी हुई इमारतें मिलती हैं, किस तरह से सिंचाई का उपयोग होता था, जैसे कि मैं बताया पहले ही कि कृषि आधारित अर्थव्यवस्था थी, तो वहाँ पे सिंचाई का स्वरूप, सिंचाई से जुड़ी हुई साक्ष्य भी मिलने हमें देखने के लिए मिलती हैं। कोटलिंग की अगर मैं बात करूं दोस्तों, जो तीसरा शहरीकरण का प्रमाण मिलता है कोटलिंग का, कोटलिंग के अंदर में मिट्टी और दुर्ग के अवशेष मिलते हैं। दुर्ग क्या होता है, तो बड़ी बड़ी इमारतें जो किले जैसे किलेबंद इमारतें, उसे हम दुर्ग कहते हैं, किला, ठीक है। तो मिट्टी के दुर्ग के अवशेष मिलते हैं, मिट्टी की किलेबंदी, मतलब जो किलेबंदी की जाती थी वहाँ पे मिट्टी की दीवारों से किलेबंदी की जाती थी। ईंट के प्रमाण मिलते हैं, ठीक है, कच्ची ईंटों का उपयोग किया जाता था। राजभवन परिसर, ठीक है, राजभवन एक तरह का बना हुआ ये मिलता है, ठीक है। आवासीय मकान, ठीक है, जहाँ पे लोगों के रहने के लिए बनाए जाते थे आवासीय मकान, उसका साक्ष्य मिलते हैं। अनानागार, ठीक है, जहाँ पे अनाज रखे जाते थे, ठीक है, अनाज रखने की जो जगह होती थी उसको अनाना, अनाज रखने की जगह अनानागार के साक्ष्य मिलते हैं, जहाँ पे अनाज भंडार करे एक तरह का, ठीक है। चूना पत्थर की नक्काशी बौद्ध स्तूप मिलते हैं, चूना पत्थर का यूज किया हुआ बौद्ध स्तूप के भी साक्ष्य यहाँ पे मिलते हैं। तो दोस्तों ये शहरीकरण था, ठीक है, जहाँ पे दक्कन के प्रारंभिक शहरीकरण के बारे में हमने पढ़ा, ठीक है। एक बार आप, ये हमारा पहला टॉपिक क्लियर हुआ, पांच टॉपिक क्लियर करने हैं। पहला टॉपिक के अंदर में हमारा दक्कन का शहरीकरण क्लियर हो जाता है। दूसरा जो टॉपिक आता है हमारा विदेशी व्यापार का आता है कि विदेशी व्यापार 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी के बीच में विदेशी व्यापार का स्वरूप क्या था, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे अगर मैं दोस्तों विदेशी व्यापार की बात करूँ तो विदेशी व्यापार के अंदर में कहा जाता है कि शहरीकरण में भारतीय व्यापारियों और विदेशी व्यापारियों का एक महत्वपूर्ण भूमिका रहती है।
सबसे पहले इसको रफ करते हैं जिससे आपको समझ में आए। देखो, शहरीकरण जैसे जैसे इम्प्रूव हो रहा था, ठीक है, विदेशी व्यापार के आने से शहरीकरण इम्प्रूव हुआ, तो यहाँ पे ये माना जाता है कि शहरीकरण के अंदर में भारतीय व्यापारी और विदेशी व्यापारी का एक इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे रहता है, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे देखा जाता है कि रोम के साथ भारतीय व्यापार का विस्तार हो रहा था, जो रोम वासी थे उनके साथ भी भारतीय व्यापार का विस्तार होना शुरू हो चुका था। सिकंदरिया और रोम के साथ भारत में बांस और लकड़ी का, भारत से बांस और लकड़ी जाती थी, ठीक है। रोम के अंदर में, रोम और सिकंदरिया के अंदर में हम भारत से क्या बोलते थे, लकड़ी और बांस भेजा करते थे, ठीक है। अलेक्जेंड्रिया करके एक शहर था जहाँ पे वस्तु की धातु, ठीक है, धातु की वस्तु, कांच की वस्तु, इत्र, मरहम का निर्माण का प्रमुख केंद्र माना जाता था अलेक्जेंड्रिया को, जहाँ से हमें अक्सर धातु की वस्तुएं, कांच की वस्तुएं, इत्र, मरहम, ठीक है, और इन सब का प्रमुख केंद्र के तौर पे जाना गया, तो वहाँ से हम हमेशा आयात निर्यात किया करते थे, ठीक है। हम अपनी चीज़ देते थे, उनकी चीज़ हम लेते थे, ये चीज़ें चलता था। भारत और अलेक्जेंड्रिया के बीच में आपसी व्यापार संबंध इंप्रूव हो रहे थे, ठीक है। अलेक्जेंड्रिया और भारत के बीच में आपसी व्यापार संबंध इंप्रूव हो रहे थे, ठीक है। यहाँ पे लाल सागर का व्यापार महत्वपूर्ण केंद्र के तौर पे ये देखा गया। रोम के जो बीच में व्यापार होता था वहाँ पे लाल सागर का जो केंद्र था, लाल सागर था, वो व्यापार केंद्र के तौर पे उभरा। लाल सागर पे जो व्यापार की सुरक्षा का जो पूरा जिम्मा होता था वो रोम वासियों पे होता था, रोम के ऊपर में होता था। किस तरह से सुरक्षा देना ये सारा रोम इसका इंतजाम करता था। Periplus of the Erythraean Sea जो किताब लिखी गई, Periplus of the Erythraean Sea, वो एक तरह का प्रमुख जानकारी के स्रोत के तौर पे हम इसको लेके चलते हैं, जहां पे भारत के व्यापार, विदेशी व्यापार के बारे में हमें जानकारी मिलती है। आयात एवं निर्यात की जानकारी इस Periplus of the Erythraean Sea के अंदर में दिया गया है, ठीक है। बेरी गाजा, बेरी गाजा से लेबान, ठीक है, बेरी गाजा नाम का शहर था जहां से लेबान मंगाया जाता, लोबान मंगाया जाता, लोबान होता है, ठीक है, लोबान मंगाया जाता था। कछुए की खाले, ठीक है, गेंडे के सींग के बदले में कृषि उत्पादन का निर्यात किया जाता था, ठीक है। जैसे वो लोबा पेरी बेरी गाजा से क्या होता था, लोबान, कछुए की खाले, गेंडे के सींग के बदले में हम यहाँ से कृषि उत्पादन जो भी चीज़ें होती थी उसको हम वहाँ पे देते थे, वो लेते थे, ठीक है। इस तरह से आयात निर्यात चलता था, ठीक है। सागवान, ब्लैकवुड, चंदन की लकड़ी, बांस, हाथी के दांत, लोहा, सुगंधित मसाले, केसर, काली मिर्च, सिंदूर, तिल, नील, लाख, ठीक है, सुलेमानी पत्थर, सूती वस्त्र, इन सब चीज़ों का आयात निर्यात भारत से किया जाता था, ठीक है। भारत में ये सारी चीज़ें उपलब्ध थी, बहुत अधिक मात्रा में उपलब्ध थी, तो विदेशियों को ये सारी चीज़ें भाती थी और उनको वो आयात निर्यात करते थे। सागवान जो भारत के अंदर में महत्वपूर्ण केंद्र के तौर पर देखा गया, ठीक है, तो वो ब्लैकवुड हो गया, इन सब चीज़ों का भारत से निर्यात किया जाता था। सागवान सतपुड़ा के पहाड़ियों में मिलता था। जो सागवान लकड़ी होती है, सागवान लकड़ी सबसे महंगी लकड़ियों में से एक होती है, ठीक है। सागवान, सागवान जो होता था सातपुड़ा की पहाड़ियों में मिलता था। ब्लैकवुड जो होता था उत्तर कोकण, ठीक है, और मध्य भारत के पश्चिमी घाट के ऊपर में मिलता था। चंदन की जो लकड़ी होती थी मालाबार तट पे मिलता था। भलोच मालाबार तट तथा इंडोनेशिया से आने वाली लकड़ी का प्रमुख केंद्र बना, ठीक है। जो इंडोनेशिया से लकड़ी आती थी वो भड़ोच और मालाबार तट पे आती थी।
सुगंधित मसाले ताप्ती नदी और सिंध काठियावाड़ा में मिलता था। सुगंधित मसाले, अलग अलग तरह के जो सुगंधित मसाले होते थे वो ताप्ती नदी और सिंध के काठियावाड़ी में मिलता था, ठीक है। लाल सूर्यमणि पत्थर जो होता था दक्खन में मिलता था, ठीक है। सुलेमानी जो पत्थर का जो निर्यात किया जाता था वो दक्खन में मिलता था। मलमल और वस्त्र जो दक्खन से सबसे प्रमुख केंद्र के तौर पे उभरे, ठीक है। नील जो होता था पश्चिमी भारत से आता था, नील होता, नील की खेती की जाती थी तो पश्चिमी भारत से नील का नील लिया जाया जाता था। जटामासी हिमालय और पहाड़ियों से मिलता था, हिमालयों की पहाड़ियों से मिलता था जटामासी। जटामासी एक तरह का आयुर्वेदिक दवाई के तौर पे यूज़ किया जाता है आज के समय में जटामासी, ठीक है। कपास भारत से सबसे ज़्यादा निर्यात किया जाता था। अनाज के बदले में कछुए की खाल और लोबान, ठीक है, विनिमय का एक आधार था, ठीक है। वो क्या करते थे, हमें अनाज, हमसे अनाज लेते थे और अनाज के बदले में वो हमें कछुए की खाल देते थे, लोबान देते थे। इनका यूज़ हम क्या करते होंगे, ये भी बड़ा क्वेश्चन रहता है। तो इसका यूज़ व्यापारिक तौर पे सजावट के लिए, अलग अलग दवाइयों के लिए भारत में इसका उपयोग किया जाता था, ठीक है। कछुए की खालों का, लोबान का इसका उपयोग किया जाता था, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी हमारा दूसरा जो विदेशी व्यापार है यहाँ पे ही क्लियर हो जाता है। तीसरा हमारा क्वेश्चन बनता है विनिमय संसाधनों के ऊपर में, ठीक है, कि विनिमय किस प्रकार से होता था, विनिमय होता क्या है। तो विनिमय को अगर मैं इंग्लिश में बात करूँ तो बार्टर सिस्टम कहते हैं। आज के समय में हमारे पास मुद्रा है, ठीक है, पैसा है कि हम पैसे के बदले में हम कुछ सामान खरीदते हैं। अगर हमें कुछ चाहिए तो हम दिए और उसके बदले में हम सामान ले लिए। पर पहले ऐसा नहीं होता था, गुड्स के बदले में हम गुड्स लेते थे, सामान के बदले में सामान लेते थे। सामान हमें चाहिए तो हमने अपना सामान दिया, उससे लिया। अगर मुझे आटे की ज़रूरत है और मेरे पास चावल है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, अपना चावल उसको दो किलो दिया, दो किलो उसके बदले में आटा ले लिया। तो इस तरीके से लेन देन चलता था। तो विनिमय प्रथा भी यहाँ पे बहुत बड़े स्तर पर देखने के लिए मिलता है। वस्तु विनिमय और स्थानीय विनिमय में वस्तु का उधार पर देना होता था, एक तरह से वस्तु को हमने उधार पर दिया, ठीक है। वस्तु विनिमय और स्थानीय विनिमय में क्या होता था, वस्तु को उधार पर देना होता था। विनिमय में लाभ का आशा नहीं किया जाता था। जब हम विनिमय करते थे वहां पे लाभ नहीं सोचते थे कि हमारा प्रॉफिट हो, कुछ ये नहीं रहता था, ठीक है। दैनिक उपयोग, जो दैनिक उपभोग की जो वस्तु होती थी अक्सर उसी का विनिमय में उपयोग किया जाता था। जैसे क्या, शहद, मछली, मांस, ताड़ी। ताड़ी होता है, ताड़ी आप में से किसी ने पिया है क्या, कमेंट करके बताना, ठीक है। बिहार में, यूपी में, ठीक है, इन सब जगहों पे, इवन आप अगर साउथ इंडिया की ओर जाओगे तो वहाँ पे ताड़ी का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। एज लाइक वाइन होता है, ठीक है, पर वो पेड़ से निकाला जाता है ताड़ी, ठीक है। तो ताड़ी, नमक, काली मिर्च, मोती, अनमोल रत्न, सुगंधित लकड़ी, वस्त्र, मसाले, इन सब का विदेशी विनिमय में काम आते थे। जो विदेश के लोग होते थे वो विदेशी विनिमय में काम आते थे। अब देखो, कोई विदेशी व्यापारी विदेश से बाहर भारत आया हुआ है, अब वहाँ पे तो सिक्के चलते हैं पर हमारे यहाँ पे सिक्के है ही नहीं, हमारे पास मुद्रा सिस्टम है ही नहीं। तो वो क्या करते थे, हम बोलते थे भैया हम क्यों दे तुम्हें सामान, तो वो क्या करते थे, अपने यहाँ की जो चीज़ें होती थी वो हमें उसके बदले में देते थे और हमारे से वो चीज़ें ले जाते थे। तो इस तरीके से विदेशी विनिमय होता था, ठीक है।
वस्तुओं के बदले में वस्तु एक तरह से लिया जाता था, मतलब विनिमय जो है दो तरह से चलता था, या फिर वस्तु के बदले में वस्तु या फिर सिक्के के बदले में माल जो गुड्स होते थे वो हम देते थे, इस तरह से विनिमय चलता था। वस्तु विनिमय लेन देन का मुख्य माध्यम बना, ठीक है, और व्यापार में इससे बढ़ोतरी हुई, बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हुई, ठीक है। धीरे धीरे करके जब सिक्कों का इंट्रोडक्शन होता है तो वहाँ से भी इन सब चीज़ों का बढ़ोतरी हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी इसी तरीके से आपको यहाँ पर लिखना है, समझ में आता होगा आप सबको, I hope so. चौथे क्वेश्चन की मैं बात करूं तो भारत और रोमन व्यापार के बारे में आता है कि किस तरह से रोमन व्यापार और भारत रोमन व्यापार बढ़ा, ठीक है। तो कहा जाता है रोमन और भारत का जो व्यापार था वो पराकाष्ठा पे था, एकदम लास्ट स्टेज पे पहुंचा, एकदम टॉप पे पहुंचा, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुई। भारत द्वारा मसाले तथा अन्य वस्तुओं का निर्यात किया जाता था, भारत से मसाले और अन्य चीज़ों का निर्यात किया जाता था। भारत में रोमन विलासिता की वस्तुओं की मांग थी, ठीक है। भारत में रोम से क्या होता था, रोम से अलग अलग तरह की विलासिता जो उपभोग लग्जरी जो आइटम्स होती थी वो भारत के अंदर में आती थी, और भारत से मसाले, अनाज, अलग अलग तरह तरह की चीज़ें हम भारत से उनको देते थे बदले में, उनसे हम विलासिता की वस्तुएं लेते थे और हम अपनी मसाले अलग अलग तरह की चीज़ें उनको देते थे। भारत में रोम विलासिता की वस्तुओं की मांग बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। भारत में स्वर्ण आयात किया जाता था, रोम से हम सोने लेते थे, स्वर्ण लेते थे, गोल्ड लेते थे हम रोम से वस्तुओं के बदले में। कई बार हमने वस्तु दी है, उनके पास चीज़ें नहीं है तो हमने उनसे सोना लिया, ये भी चीज़ें चलती थी, ठीक है। लाल सागर और भारत के बीच में व्यापार होता था, लाल सागर एक माध्यम था व्यापार का, व्यापार का मुख्य मुख्य केंद्र के तौर पर लाल सागर उभरता है, रेड सी। यूनानी और लैटिन साहित्य में इसका उल्लेख मिलता है कि लाल सागर मेन प्रमुख केंद्र के तौर पर व्यापार का उभरता है, ठीक है। भारतीय इतिहास में भी हिंदी रोम जो समुद्री व्यापार है उसका उल्लेख मिलता है दोस्तों। तो यहाँ पे ये वाला टॉपिक भी हमारा लगभग ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, ये वाला टॉपिक भी। लास्ट टॉपिक हमारा जाता है आ, सिक्कों का यूज़ का, मुद्रा किस तरह से भारतीय मुद्रा का यूज़ कैसे था, रोमन सिक्के विभिन्नताएं क्या थी, ठीक है। यहाँ पे सिक्कों के बारे में बात करते हैं हम। अगर मैं सिक्कों के बारे में बात करूं दोस्तों तो सिक्कों का जो यूज़ था, रोमन सिक्कों की विभिन्नता की बात करें हम, सिक्कों का यूज़ की बात करें तो दक्षिण भारत के अंदर में सिक्कों की मुद्रा की ढलाई, जो मुद्रा बनाया जाता था उसका उपयोग शुरू हो चुका था। मुद्रा सबसे पहले बनता कैसे था, यहाँ पे एक सिक्का होता है आहात सिक्का, आहात, आहात, ठीक है। आहात मतलब क्या होता है, चोट पहुंचाना। कहते हैं किसी ने मुझे आहत किया, आहत मतलब होता है चोट पहुंचाना। जिस सिक्के को ठोक पीट कर बनाया जाता था ना, ठोक ठोक कर बनाया जाता था, तो उसे हम आहत सिक्के कहते थे, ठीक है। तो रोम के अंदर में, मतलब ये भारत के अंदर में, दक्षिण भारत के अंदर में आहत सिक्कों का निर्माण शुरू हो चुका था। अलग अलग शेप में अलग अलग सिक्के बनते थे, ठीक है। तीसरी शताब्दी के दौरान में दक्षिण में एवं दक्षिण भारत में मुद्रा ढलाई की मात्रा की गई, ठीक है, जिसके अंदर में तांबा के ढलावे हुए सिक्के पूर्व सातवाहन काल से स्टार्ट हो चुके थे, ठीक है। रोमन सिक्कों का भी मिट्टी का प्रतिरूप बनाया जाता था, रोमन जो सिक्के थे उसका मिट्टी के प्रतिरूपों में उपयोग किया जाने लगा। सिक्के बनाने के लिए बांस, ताड़ के पत्ते, ठीक है, ताड़ के पत्तों के टुकड़े और लाख, गोंद से बनाए जाते थे। अलग अलग चीज़ों का उपयोग किया जाता था अलग अलग तरह के सिक्के बनाने के लिए। स्टार्टिंग में सातवाहन, मतलब यहाँ पे तो ये बांस और ताड़ के पत्ते इन सब का उपयोग किया जाता था। सातवाहनों के सिक्के जो थे उसके अंदर में ढलाई के लिए सीसा, तांबा, पेटिन, ठीक है, तांबा, जस्ता, सीसा, टीन आदि का मिश्रण का उपयोग किया जाता था सातवाहन काल के अंदर में सिक्कों का बनाने के लिए। आगे मैं बात करूं दोस्तों, स्वर्ण जो कुषाण आए थे, कुषाण वंश की स्थापना हुई थी, कुषाण वंश आए थे। कुषाणों के टाइम पे भी सिक्कों का उपयोग बहुत ज्यादा हुआ। कुषाणों ने स्वर्ण सिक्के जारी किए थे, स्वर्ण सिक्के का स्टार्ट हुआ था कुषाणों के टाइम पे। और भारत में शुद्ध चांदी आवश्यक नहीं था, शुद्ध चांदी की उपलब्धता नहीं थी, तो चांदी के सिक्कों की ढलाई ढलैया शुरू हो जाती है भारत के अंदर में। और राज्य का नियंत्रण होता था उसके अंदर में, जो भी राजा होता था उसका नियंत्रण होता था सिक्कों के ऊपर में, इस तरीके से चलता था, ठीक है। रजत सिक्के जो चांदी के सिक्के होते थे वो एक तरह से पूरा छत्रपक उस पर राजाओं के अलग अलग चिन्ह बने होते थे, ठीक है, उसका चलता था। गौतमीपुत्र सतकर्णी, गौतमीपुत्र सतकर्णी के बारे में आपने पढ़ा होगा हिस्ट्री के कुछ चैप्टर, पीछे वाले चैप्टर्स में मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है। तो वहां पर भी प्रति अंकित उस पर अलग अलग नंबर्स डले होते थे, अलग अलग चिन्ह डले होते थे, कुल देवी देवताओं के पिक्चर्स बने होते थे, ठीक है, अलग अलग राजाओं के नाम लिखे होते थे। तो इस तरीके से राजाओं मतलब इस तरह से सिक्कों का उपयोग शुरू हो जाता है। चित्त पर चैत्य और पट पर उज्जैन का प्रतीक बना होता था। कई जगह पे जो सिक्के बनाए गए थे गौतमी सतकर्णी के द्वारा, उस पर क्या होता था, चित्त और पट, दो दो पट, दो होते हैं ना सिक्के के पार्ट होते हैं, पट चित्त। तो एक तरफ क्या होता है, चित्त पे चैत्य, चैत्य जो होता था उनका तस्वीर बना होता था, और दूसरी तरफ पट के तरफ पे उज्जैन का तस्वीर बना होता था, प्रतीक बना होता था। इस तरह से मुद्रा ढलाई का काम शुरू हो जाता है, ठीक है। व्यापार में वाणिज्यिक लेन देन में तांबा, सीसा, पैटिन सिक्कों के आवश्यक बना दिया गया, ठीक है। वहां पे सिक्कों का उपयोग बड़ी मात्रा में किया जाने लगा, ठीक है। और कई जगह पे सिक्के ज्यादातर देखने के लिए मिलते हैं, सिक्के का उपयोग देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पे धीरे धीरे बार्टर सिस्टम जो था वो खत्म होता हुआ चला जाता है, ठीक है। तो सिक्कों का जो टाइम पीरियड है ना वो बहुत लंबा है, अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरह के सिक्के मिलते हैं देखने के लिए, अलग अलग जगहों से हमने इंट्रोड्यूस किया और ये जो व्यापार था उसको धीरे धीरे इंप्रूव करता चला गया, ठीक है। तो ये वाला लेसन दोस्तों इसी तरह का था टोटल। यहाँ पे हम ये पांच क्वेश्चन टॉपिक्स हमने पढ़ा। I hope so मैंने थोड़ा जल्दी स्पीड में करवाया है, किसी कुछ को समझ में नहीं भी आया होगा, आप थोड़ा स्लो करके इसको दोबारा देखना, ठीक है। एक से दो बार देखोगे, एक एक टॉपिक को करोगे, बुक्स पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर भी अगर किसी स्टूडेंट्स को नहीं समझ में आता है तो वो डायरेक्टली मुझसे ज्वाइन कर सकता है व्हाट्सएप पे, वहाँ पे डायरेक्टली कॉल करके पूछ सकता है, मैसेज करके पूछ सकता है, ठीक है। व्हाट्सएप का जो आपको लिंक चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आपको इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। आप वहाँ से व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हो। अगर को अगर फिर भी किसी को डाउट है तो वो डायरेक्ट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाके ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का, चाहे ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, फेसबुक पेज हो, किसी भी तरह का कुक हो, तो वहाँ पे जाके आप डायरेक्टली पूछ सकते हो। एंड फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लग रही है, आपके लिए यूजफुल लग रही है, ठीक है, इसका इंपैक्ट आपके लाइफ पे पड़ रहा है वीडियो का, ठीक है, आपको सीखने के लिए मिल रहा है, तो प्लीज़ यार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन का बटन है, उसको ज्वाइन जरूर करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले कि हाँ यार इतने लोग हैं हमें सपोर्ट करने के लिए, हम आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें होती है दोस्तों।
Friends, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best, thank you so much for watching me.